माता दी, आप सबका फिर से स्वागत है आपके अपने चैनल बीटी स्पिरिचुअल पर। आज हम देखते हैं करेंट ट्रू फीलिंग आपकी और आपके पार्टनर की। इस फुल मून में स्पेशली आपके पार्टनर की जो फीलिंग है, जो मुझे अभी ऐसा लगा कि बहुत ज़्यादा अलग फीलिंग मुझे नज़र आ रही है आपके पार्टनर की। कहीं ना कहीं वो बहुत ज़्यादा आपको मैनिफेस्ट कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा मतलब वो आ, ऐसा भी लग रहा है कि आपके बारे में कंटिन्यू सोच रहे हैं और उनको उनको एंजल जी के द्वारा कहीं ना कहीं मार्गदर्शन उनको भी प्राप्त हो रहा है। और मुझे बिल्कुल ऐसा लग रहा है वो आपके किसी भी फ्रेंड से या किसी भी रिलेटिव से आपके बारे में वो बात कर सकते हैं। वो स्ट्रेंथ कर रहे हैं आपसे बात करने के लिए और आपको मैसेज करने के लिए उनको बहुत ज़्यादा स्ट्रेंथ करना पड़ रहा है। क्यों? क्योंकि जब आप लोग लास्ट टाइम मतलब कहीं ना कहीं आप लोगों के बीच जो भी सिचुएशन हुई थी उससे वो काफ़ी ज़्यादा मतलब बहुत ज़्यादा डीमोटिवेट हम कहेंगे वो हुए हैं और उनको ऐसा लग रहा है कि उनको आपके साथ ऐसा नहीं करना चाहिए था जो उन्होंने किया। वो उन्होंने आपकी कदर उस वक्त उस तरीके से नहीं की जिस वक्त उनको करना चाहिए था। जिस वक्त ऐसा भी लग रहा है कि आपके, आप में से कुछ लोगों के पार्टनर आपको उस वक्त मिले जिस वक्त आपको उनकी बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, और ऐसा नहीं है कि उन्होंने आपके लिए कुछ नहीं किया, उन्होंने आपके लिए बहुत कुछ किया है, लेकिन लेकिन उनका जो वो जो भी कर रहे थे उनका इंटेंशन वो करने का नहीं था, लेकिन वो आपके लिए अच्छा कर रहे थे क्योंकि कहीं ना कहीं आप लोगों का जो कनेक्शन है वो पूरी तरीके से स्पिरिचुअल कनेक्शन है। जैसे ही आप दोनों अलग हुए वैसे ही उनको ये फील हुआ, रियलाइज़ हुआ बहुत समय के बाद, मतलब ऐसा लग रहा है कि कुछ समय के बाद उनको आ, बहुत सारे माध्यम के द्वारा उनको ये पता लगने लग गया कि आपका उनके साथ कुछ ना कुछ कनेक्शन है, क्योंकि वो आपसे दूर होने के बाद भी कंटिन्यू आपके बारे में सोच रहे हैं, कंटिन्यू आपका ड्रीम देख रहे हैं और आपसे मिलने के बाद वो काफ़ी ज़्यादा स्पिरिचुअल तो हुए हैं, लेकिन आपसे दूर होने के बाद भी वो काफ़ी ज़्यादा स्पिरिचुअलिटी महसूस कर रहे हैं। आपके जो पार्टनर है कहीं ना कहीं मुझे ऐसा लग रहा है फुल मून के बाद काफ़ी ज़्यादा मतलब कहते हैं ना कि वो आपको मैसेज करने के लिए मतलब कंट्रोल नहीं कर पा रहे, वो टाइप कर रहे हैं फिर डिलीट कर रहे हैं, किसी के माध्यम से वो आपको मैसेज करना चाह रहे हैं। और ऐसा लग रहा है आप में से कुछ लोग के मतलब आप दोनों को जानने वाले लोग कोई हैं उनसे वो बातें कर रहे हैं, लेकिन उनकी हिम्मत अभी भी नहीं हो रही है। तो इसको हम पूरी तरीके से ऐसा बिल्कुल मुझे नज़र आ रहा है कि आपके जो पार्टनर है उनकी स्पिरिचुअल अवेकनिंग चल रही है जो कि काफ़ी अच्छे से चल रही है। और अभी मुझे ऐसा लग रहा है आपके पार्टनर के लिए कि उनकी जो अवेकनिंग चल रही है उसमें वो थोड़ा सा मतलब बहुत ज़्यादा मतलब ना आपको इतना ज़्यादा मैनिफेस्ट कर रहे हैं वो, इतना ज़्यादा कि आप मतलब आपके जैसा कोई पर्सन नहीं है। मुझे कुछ सॉन्ग भी अभी आ रहे हैं कि पूरे दुनिया में ढूँढने के बाद आपके जैसा उनको कोई भी पर्सन नहीं मिल पा रहे हैं। और आप दोनों का लाइफ पाथ नंबर सेवन हो सकता है, डेट ऑफ बर्थ में सेवन हो सकता है, सेवन सेवन एंजल नंबर आपको नज़र आ सकते हैं, थ्री थ्री एंजल नंबर आपको नज़र आ सकते हैं और आपके Partner को भी नज़र आ सकते हैं। तो ये आपके Partner की कहीं ना कहीं मुझे एनर्जी फील हो रही है, बहुत ज़्यादा स्ट्रांग वो आपको मैनिफेस्ट कर रहे हैं। और मुझे ऐसा लग रहा है कि कहीं ना कहीं फुल मून के बाद आप से वो बात करने की पूरी बहुत ज़्यादा स्ट्रांग, बहुत ज़्यादा स्ट्रांग वो कोशिश करेंगे। वो आपके बारे में कंटिन्यू क्योंकि सोच रहे हैं और कहीं ना कहीं उनको गाइडेंस भी प्राप्त हो रहा है। आप देख सकते हैं, वो मुझे ऐसा लग रहा है कि इस बीच में अभी अभी कुछ समय पहले आ, उनको आपका ड्रीम आया है और ड्रीम में उनको कुछ इंडिकेशन मिला हुआ है। वो देखिए, मुझे कुछ ऐसे आ, भी नज़र आ रहे हैं कि आप उनके बारे में नहीं सोच रहे हैं अभी इस बीच में। मतलब आपने पूरी तरीके से डिवाइन जी आप अपना कार्य कर रहे हैं और आप में से कुछ लोग स्पिरिचुअल वर्क में हैं, कुछ लोग अपने खुद के बिजनेस कर रहे हैं। आप उनके बारे में बिल्कुल नहीं सोच रहे हैं और बिल्कुल सोच ही नहीं रहे थे। वैसे ही समय में उनकी एंट्री फिर से हो रही है आपके लाइफ में। कहीं ना कहीं छोटा सा मैसेज, या तो आप लोगों के बीच बिल्कुल बातचीत बंद हो गई थी, छोटा सा एक मैसेज उनका आया है, कुछ भी वो अपनी बातें बताए हैं आपको जो कि वो काफ़ी ज़्यादा उदास थे, लेकिन छोटी सी बात हुई है। कहीं ना कहीं एक छोटा सा हल्का सा उन्होंने आपको मैसेज किया है, या तो आने वाले समय में पूर्णिमा के बाद वो करेंगे, लेकिन वो ज़्यादा बात करने की कोशिश आप हिम्मत नहीं कर पाएंगे, मुझे ऐसा लग रहा है। लेकिन मतलब बहुत ज़्यादा स्पिरिचुअल कनेक्शन मुझे नज़र आ रहा है। अब हम आपकी एनर्जी देखते हैं, मेरे सब्सक्राइबर्स की एनर्जी। आप बिल्कुल प्रणाम कर सकते हैं और बहुत ही बैलेंस रहिएगा सब्सक्राइबर्स के लिए। मुझे बिल्कुल ऐसा लग रहा है आप में से बहुत सारे लोग, जैसे कि मुझे समझ में भी आ रहा था कि आप लोगों में से बहुत सारे लोग अपने ऊपर कार्य कर रहे हैं, ठीक है। आप में से कुछ लोगों की हीलिंग कंप्लीट हो गई है। आप लोगों का ना मतलब कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा दिल दुखा था, जो जैसे मैंने बत, मैं बता रही हूँ कि पास्ट में जो भी सिचुएशन आप लोगों के बीच में हुई थी, देखिए ऐसा लग रहा है मुझे कि आपके Partner, ऐसा नहीं कहा जा सकता कि वो आपके बारे में नहीं सोचते या वो जानबूझकर आपको हर्ट किए हैं। मुझे ऐसा लग रहा है कि वो जो सिचुएशंस हुई है, वो जो सिचुएशन हुई है उसके बाद उसके बाद आपकी रियल अवेकनिंग हुई है, ठीक है। तो मुझे ऐसा लग रहा है कि अगर आप में से कुछ लोग ऐसा सोचते होंगे कि ऐसा क्यों हुआ, तो मेरे को अभी बहुत ज़्यादा आप लोगों के लिए, आप में से कुछ लोगों के लिए ऐसा लग रहा है कि थर्टी फोर ईयर के हो सकते हैं, कुछ लोग फोर्टी नाइन के आ, मतलब फोर्टी नाइन के अंदर हो सकते हैं। मुझे ऐसा लग रहा है कि जो भी सिचुएशन आप लोगों के बीच में हुई थी ना, कहीं ना कहीं उससे आप ग्रो, आपका ग्रोथ हुआ है। मतलब आप जब उनसे दूर हुए उसके बाद फिर आपको ये सारी चीज़ों का एहसास हुआ, पता चला कि आपकी एक स्पिरिचुअल जर्नी चल रही है। आप में से कुछ लोगों को इंद्रधनुष नज़र आए होंगे, आ, मतलब उनसे कम से कम आ, दो साल दो साल के अंतराल के बाद, ठीक है, आपको, आप में से कुछ लोगों को बहुत ज़्यादा स्ट्रांग फील आ रहा है मुझे कि पक्षी, इंद्रधनुष, ठीक है, और डोर खुलते हुए कोई भी ऐसा पिक्चर आपके सामने में आया है किसी भी प्रकार से, ठीक है, तो वो वो इंडिकेशन आप लोगों के लिए था कि आपके पर्सन को भी उस समय उस समय आपके पर्सन का जो है dark night of the soul चल रहा था और उनको भी इस चीज़ का रियलाइजेशन हो गया था, लेकिन क्योंकि आप दोनों का कोई भी कांटेक्ट नहीं था तो इस वजह से आपको पता चल रहा था, आपको फील हो रहा था, लेकिन फिर भी आप पूरी तरीके से समझ नहीं पा रहे थे, आप लेट गो कर चुके थे पूरी तरीके से। कोई ऐसे पर्सन, कोई ऐसे पर्सन से आपकी मुलाकात हुई है और उसके बाद आपकी हीलिंग हुई है, मुझे ऐसा भी लग रहा है आप डिवाइन जी के शरण में गए हैं तब पूरी तरीके से मुझे ऐसा भी लग रहा है कुछ लोग मतलब डिवाइन जी को जैसे कि आ, मेल हम कहेंगे, ठीक है, जैसे भोले बाबा जी को आप मानते हैं, श्री हनुमान जी को आप मानते हैं, मतलब आप उनके शरण में गए हैं, उसके बाद आपके लाइफ में एक मिरेकल हुआ है, चेंज हुआ है। कुछ लोगों के लिए मुझे ऐसा लग रहा है आप अपने गुरु, आप जिनको भी आप गुरु मानते हैं, ठीक है, आपको उनसे कुछ ऐसी जानकारी प्राप्त हुई है। अच्छा, अब मेरे को, मुझे कुछ लोगों के लिए ऐसा भी लग रहा है कि आप में से कुछ लोग किसी महिला के मार्गदर्शन से आपको पता चला है कि आप स्पिरिचुअल जर्नी में हैं, इस वजह से आपको, आपके साथ ये सारी चीज़ें हुई है, ये जो पास्ट में इतना ज़्यादा पेन आपको हुआ है इस वजह से हुआ है। और पूर्णिमा के आसपास, पूर्णिमा के बाद आपके पास कुछ ऐसे संदेश और भी आने वाले हैं। आप देख सकते हैं एंजल ऑफ लव, ऐसा लग रहा है आप में से कुछ लोग 49 के अंदर हैं और मुझे ऐसा लग रहा है कि आपको एंजल जी का जो है ना आ, मतलब कहीं ना कहीं एहसास होता है। आपके आसपास बर्ड बहुत ज़्यादा नज़र आते होंगे, एंजल्स बहुत ज़्यादा नज़र आते होंगे। आप लोग एंजल हीलिंग या एंजल रीडिंग देखते होंगे, ठीक है, टेरो कार्ड रीडिंग देखते होंगे। और मुझे ऐसा भी लग रहा है आप पूरी तरीके से डिवाइन जी की ब्लेसिंग में है। आपका हार्ट चक्रा मुझे यहाँ पर भी कहीं ना कहीं नजर आ रहा है, आपका बहुत ज़्यादा ग्रीन नजर आ रहा है मुझे। आपका हार्ट चक्रा जो ब्लॉक था वो ओपन हुआ है। आप अनकंडीशनल लव, अब आप सबसे समान रूप से प्रेम करने लगे। ऐसा नहीं है कि आप अपने पर्सन को याद करके रो रहे हैं या फिर ऐसा कोई कुछ भी आप मैनिफेस्ट नहीं कर रहे हैं। कुछ लोगों के लिए बहुत ज़्यादा स्ट्रांग फीलिंग है, जो आप मैनिफेस्ट नहीं कर रहे हैं वही आपके लिए इतना ज़्यादा पॉजिटिविटी ला रहा है, इतना ज़्यादा पॉसिबिलिटी ला रहा है कि आपके पास उनका, कुछ लोगों के लिए मुझे ऐसा लग रहा है मैसेज आ चुका है और कुछ लोगों के लिए ऐसा लग रहा है पूर्णिमा के बाद वो आपको हिम्मत करेंगे, आपको कॉल या मैसेज करने का हिम्मत करेंगे और आपको सारी बातें बताने की कोशिश करेंगे कि उनके साथ ये सारी चीज़ें हुई है। वो आपको एक हाई प्रिस्टेस की तरह देख रहे हैं, वो आपको बहुत ज़्यादा एक बहुत रेस्पेक्ट वो आपकी कर रहे हैं। पहले शायद वो आपको बहुत ज़्यादा लाइक करते थे, लेकिन अब वो आपकी बहुत ज़्यादा रिस्पेक्ट कर रहे हैं और मुझे बहुत ज़्यादा आप लोगों के लिए स्ट्रांग फीलिंग आ रहा है कि आप में से बहुत सारे लोग बहुत ही उच्च स्पिरिचुअल जर्नी में हैं। अब हम आप लोगों के लिए एक एक कार्ड लेंगे, ठीक है, आपके पार्टनर के लिए हम लेंगे टैरो से। आप देख सकते हैं आपके पार्टनर के लिए कहीं ना कहीं एक कार्मिक साइकिल जो है समाप्त हो रहा है उनका। देखिए वो आपसे दूर होने के बाद वो ऐसा लग रहा था उनको कि वो सब कुछ छोड़ के चले जाएं, ठीक है, ऐसा लग रहा था कुछ समय के बाद। कुछ समय तो उन्होंने आपको ऐसा दिखाया होगा कि वो बहुत ज़्यादा खुश हैं, है ना, लेकिन कुछ समय के बाद उनको ये रियलाइज़ हो गया कि उन्होंने अपने मतलब कहीं ना कहीं पैर में कुल्हाड़ी मारा और बहुत ज़्यादा दुखी हुए वो, ठीक है। तो कहीं ना कहीं आपके पार्टनर के लिए द वर्ल्ड का कार्ड ये बता रहा है, उनका कार्मिक साइकिल चल रहा था, उनका कार्मिक साइकिल अब समाप्त होने वाला है। और दूसरी बात, आपके जो पार्टनर कहीं ना कहीं आ, मुझे ऐसा लग रहा है कि nine three five twenty one ये जो डेट है कहीं ना कहीं आपके पार्टनर से जुड़ा हुआ है। और ऐसा भी लग रहा है आ, आप आप जहाँ पर भी उनके साथ ट्रैवल पर गए हैं या या वो खुद भी कहीं पर ट्रैवल में गए हैं, वहाँ पर वो आपको काफ़ी ज़्यादा याद करते हैं, काफ़ी ज़्यादा मैनिफेस्ट करते हैं और उनको कुछ ऐसे इंडिकेशन कंटिन्यू मिल रहे हैं, या तो आपके नाम उनको बार बार दिख रहे हैं, या तो कोई सॉन्ग उनको सुनाई दे रहा है, या तो कुछ ड्रीम उनको आ रहा है। अब हम यहाँ पर देखते हैं आप काफ़ी ज़्यादा मतलब पीस, काफ़ी ज़्यादा शांति, अच्छा आप बहुत ज़्यादा अबंडेंस नज़र आ रहे हैं मुझे, ठीक है। नाइन नंबर आपके लिए भी मुझे लग रहा है, लेकिन नाइन नंबर आपके लिए मुझे एक पॉजिटिव अभी मुझे ऐसा लग रहा है वन टेन इलेवन नाइन आपके लिए कहीं ना कहीं है। और आप में से क्योंकि ये जनरल रीडिंग है तो मैं इसलिए आप लोगों का जो है आ, मतलब नहीं बताती हूँ।
तत्व, लेकिन मुझे समझ में आ जाता है यहाँ पर तो सारे तत्व हैं। और यहाँ पर मुझे बहुत ज़्यादा ऐसा लग रहा है कि आप में से कुछ लोग अर्थ साइन के हो सकते हैं और कुछ लोग फायर साइन के हो सकते हैं, जल तत्व के भी मुझे नज़र आ चुके हैं। और कहीं ना कहीं मैं ये कहूँगी कि साइन हम करेंट फीलिंग में आ, नहीं देखेंगे क्योंकि सारे लोग देखते हैं। तो ऐसा लग रहा है कि आप में से कुछ लोगों को कुछ बड़ा, मतलब आपका जो मन है ना, मतलब बहुत ज़्यादा खुश हुआ है। मतलब अब आप किसी का, जैसे कि आपकी एनर्जी आ रही, किसी का आप वेट नहीं कर रहे, आप अपने ऊपर वर्क कर रहे हैं। और जितना ज़्यादा आप अपने ऊपर वर्क कर रहे हैं, आपके पास अबंडेंस, देखिए धन आ रहा है, प्रॉस्पेरिटी आ रहा है, आप अनकंडीशनल लव कर रहे हैं। आप जहाँ पर भी बैठते हैं, ठीक है, जहाँ पर भी आप जाते हैं, जहाँ पर भी आप बैठते हैं, आपके आसपास बहुत ज़्यादा पशु पक्षी मतलब बहुत अट्रैक्ट होते हैं आपसे, लोग आपसे अट्रैक्ट होते हैं, बहुत सारे लोग, लोगों का नज़र आपके तरफ आ रहा है, वो पॉजिटिव नज़र। आप कुछ ऐसा वर्क करते हैं जिसमें बहुत सारे लोग जुड़े हुए हैं, आप कहीं ना कहीं मुझे एक सेलिब्रिटी की तरह नज़र आ रहे हैं, सेलिब्रिटी मतलब एक स्टार की तरह, ठीक है। तो ये सारे वर्क आपके, मतलब कहीं ना कहीं आपने इनर वर्क किया है, पूरी तरीके से डिवाइन जी की ब्लेसिंग में है। और मुझे कुछ लोगों के लिए ऐसा लग रहा है आने वाले पूर्णिमा के बाद आपके लाइफ में कुछ और भी अचीवमेंट आने वाले हैं। तो ये आपकी और आपके पार्टनर की जो है करेंट फीलिंग थी और मुझे बहुत अच्छा लगा ये आ, मतलब एनर्जी देखकर कि आप लोगों की एनर्जी बहुत ज़्यादा स्ट्रांग है, पूरी तरीके से डिवाइन जी के ब्लेसिंग पर है और ऐसे ही इनर वर्क करते रहे। Take care.